दोस्तो आप सभी के लिए बड़ी गुड नियूज है क्योंकि बेंकों में आ चुकी है नई भरतियां जी हाँ दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए टोफ फाइब बेंक की नई रिकूर्टमेंट की जानका लेकर आएं दोस्तो इस साल 2023 की ये नई भरतियां है जिनका नोडिफिकेशन जारी हो चुका है अलग-अलग बेंकों से ये वेकेंसी निकाली जारी है जिसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देसेते हैं IDBI बेंक में आ चुकी है नई वेकेंसी State Bank of India में आ चुकी है नई वेकेंसी सेलेक्शन का प्रोसेस क्या रखा गया है कौन-कौन से कैंडिडेट्स अलिजीबल है आवे दिन कब से कब तक चलेंगे और किस प्रकार आपको अपलाई करना होगा सारी जानकारी देंगे बस वीडियो को एंड तक जरू देगा और आगे बढ़ने से पहले लाइक करने में कंजूसी मत कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा दोस्तों में जदा स्यादा शेयर कीजेगा रोज़ना सिपरकार गवर्मेंट जॉब की जानकारी के लिए चिलन को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन ज़रू दबाएगा तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे टोप फाइब बेंक की नई रिकूटमेंट के बारे में जो की नई विकीनसी है इस साल दो हजार तेज की दोस्तों यहाँ पर तेंध किलास पास से लेकर के 12th pass, graduate pass, सभी qualified के इंडियेट्स हो हैं अपलाएग कर सकते हैं विकीनसी के लिए और जो विकीनसी है औल आवर इंडिया की जौब है मतलब आप इंडिया की किसी भी state and state में रहते हैं तो आप सभी के इंडियेट्स male और female अपलाएग कर सकते हैं सालदी की बात की जाय तो 70,000 पर मन्त आपको सालदी मिल रही है जो कि काफी शानदा सालदी है और यहाँ पर कुछ विकीनसी ऐसी है जिसके लिए आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होगी डिरेक्ट आपका सेलेक्शन भी होने वाला है और अपलिकेशन फीज बिलकुल फ्री है और डिरेक्ट आपका यहाँ पर सेलेक्शन है ठीक है तो चलिए कैसे अपलाई करना है डिटेल्स में आपको बताते हैं सिदा ओफिशल वापसाइट के दुरू तो फ्रेंड्स हमारी जो ओफिशल वापसाइट है यहाँ पर आपको सबसे पहले नई जौप की जानकाई दी जाती है आप चाहें तो दोस्तो इसे गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सिदा हमारी ओफिशल वापसाइट परा जाएंगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर वन वेकेंसी के बारे में जो कि State Bank of India SBI की तरफ से निकाली गई है दोस्तो State Bank of India SBI की तरफ से आचुकी है नई और बंपर भरती जैसा कि आप जाते हैं सर्कल बेस्ट ओफिशर की वेकेंसी आउट हो चुकी है नोटिफिकिशन जारी हो चुका है CBO की वेकेंसी है ठीके पांच हजार दोस्तो असी पोस्ट पर ये वेकेंसी निकाली गई है जिसके फ्रेंड्स आप इदन आपसे ओनलाइन मागे जारे है आप इदन अभी भी चल रहे हैं अभी ये तक आपने अपलाई ही नहीं क्या है तो आज ही अपलाई कीजेगा All India के candidates सभी male और female अपलाई कर सकते हैं Selection का process केवल रिटन एक्जाम के थूर रहेगा आपका केवल एक्जाम होगा इंट्रू नहीं होगा Salary 36,000 से 33,840 रुपे पर मत आपको मिल रही है महीं job location all over India की है Age limit जो है minimum 18 है Maximum 30 साल है और age का relaxation भी आपको मिल रहा है reserve के candidates को बात की जाए application fees की तो यहाँ पर journal OBC EWS के लिए 750 रुपे application fees है जिसका आप सभी को payment online करना है बाकि SCSTPW के लिए free है ठीके education qualification में यहाँ पर graduate pass के इंडिएट सभी apply कर सकते हैं चाहे आप arts, commerce, science, media, bb.tech किसी भी subject में graduate pass है तो आप apply कर सकते हैं eligible हैं दोस्तो इसके आवे दिन already start हो चुके हैं 22 November से 12 December तक जो हैं आप apply कर सकते हैं बाकि complete जानकर याप इस notification से ले सकते हैं यहाँ पर notification में आपको complete जानकर यहाँ रखी है अलग-अलग circle से जो वेकींसी है category wise, journal, OBC, SC, ST सभी के लिए कितनी कितनी वेकींसी है complete जानकर यहाँ पर है अब आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर की वेकींसी की बात करते हैं औलवर इंडिया में तो आप अपलाई कर सकते हैं eligible हैं पोस्ट की बात कीजा है तो असिस्टेम मैनेजर की पोस्ट है ब्रांच मैनेजर की है और बिजनस डवलप्मेंट मैनेजर की है कलर की है कलेक्शन ओफिसर की है कस्टेमर सर्विस एक्जिक्टिव की है फाइनस अन अकाउंटिंग की है जनल मैनेजर की है मैनेजर की है हलपर की है ड्राइवर की है MTS की है PO की काफी सारी वेकींसी से 12,500 प्लस वेकींसी है फ्रेशर और एक्स्पियंस सभी के इंडिट्स अप्लाई कर सकते है जोब के लिए आवे दिन सिर्फ आपको ओल्लाइन करना है सलेक्शन का प्रोसेस के वल आपका इंटर्वू के थुरू रहेगा सारी, SDFC, बेंक के रोल्स के मुताबित मिलेगी वही जोब लोकेशन औल आवर इंडिया की है एज लिमिट जो है कम से कम 18 साल है नेक्जिमम जो है 50 साल है अगर आपकी एज आठरा से 50 साल के बीच में तो आप अलिजिबल हैं अप्लाई कर सकते हैं अप्लेकेशन फी जो है जनल ओबीसी, SC, ST सभी के लिए बिलकुल फ्री है तो आप किसी भी कैटेगरी या सिटी से अप्लाई कर रहे हैं तो आप बिलकुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पर कम से कम तैंथ क्लास पास केंडिगेशन अप्लाई कर सकते हैं वहीं तैंथ के लावा अगर आप 12 या ग्रेजूट पास है तो आप सभी केंडिगेशन के लिए विकीन सी निकाली गई है आविदन जो है अल्रेडी स्टार्ट हो चुके हैं यहाँ से आपको क्लिक करना होगा क्लिक करते ही आप सिदा आजाएंगे SDFC के पोडल पर यहाँ पर आपको नीचे आना होगा यहाँ पर आपको दो लिंक मिलेंगे यहाँ पर फर्स लिंक पर क्लिक करके भी आप अप्लाई कर सकते हैं यहां पर यह रहा आप दिसकते हैं online forum ठीक है आज यह apply किज़ेगा अब दोस्तो आगे बढ़ते हैं बात करते हैं एको नई vacancy की जो की PNB bank की तरफ से निकाली गई है जी हां दोस्तो PNB midlife की तरफ से आ चुकी है नई vacancy यहां पर जो vacancy out की गई है वो advisor की post पर vacancy out की गई है जिसका apply करने का process केवल online है selection का process केवल interview के थुरू रहेगा आपका कोई भी exam नहीं होगा salary आपको काफी अच्छी मिल जाएगी आप unlimited यहां से कमा सकते हैं पचास अजार या एक लाग रुपे तक पर मन्त आप यहां पर earning का सकते हैं age limit जो है minimum 18 साल है maximum S पर norms रहेगी अगर आप 18 से मान लीजिए 50 साल के भी है तब भी आप apply कर सकते हैं और application fees सभी के लिए बिल्कुल free है और education qualification में केवल तेंथ class pass candidates हो है apply कर सकते हैं दोस्तो इसके आविदन शुरू हो चुके हैं यहां पर आपको क्लिक करना होगा जिसे आप क्लिक करेंगे आप सिधा नई पेश पराजेंगे और यहां पर भी आपको आकर करना क्या होगा यहां पर apply बटन पर क्लिक करना है आप सिधा नई पेश पराजेंगे पूरी जानक आप्लाइब करने का प्रोसेस यहां पर ओनलाइन है और फिमेल चैन्डिगेट्स अपलाइब कर सकते हैं सेलेक्शन का प्रोसेस के वर इंटर्वु के थुरू रहेगा आपका एक्जाम नहीं होगा सालडी आपको ICICI Bank के रूस के मताबित मिलेगी वहीं जॉब लोकेशन आल आवर इंडिया की है एस लिमिट जो है अठरा साल है कम से कम मैक्सिमम एस पर नॉम से अप्लिकेशन फी जनल ओवी सी सी एस टी सभी के लिए बिल्कुल फ्री है और यहाँ पर जो experience है उसके बारे में साफसा बताया गया है अगर आप as a fresher है, experience older है तो आप apply कर सकते हैं एजुकिशन qualification में तेंद class pass, 12th pass और any graduate pass के इंडियर्स अप्लाइए कर सकते हैं इसके आवेदें शिरू हो चुके हैं यहाँ से आपको click करना होगा आप सिधा नए page पर आजाएंगे कुछ second wait करना है, कुछ second के बाद में आपके सामने नया page आजाएगा जिसमें आपको online forum मिल जाएगा, वहाँ से आप forum भरके submit कर सकते हैं आप दिसके हैं यहाँ पर जो vacancies हैं, उसकी जानकर यहाँ पर details में दे रखी है अपलाई करने का बटन यह रहा, sign up पर click कर दीजेगा, आपके सामने online forum आजाएगा तो यह रहा online forum जिसे आज ही भरके submit कीजेगा अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक को नई vacancy के बारे में, जो की SBI bank की तरफ से निकाली गई है दोस्तों, State Bank of India की तरफ से Junior Associate Clerk की भरती आ चुकी है 8,773 पोस्ट पर यह भरती है जिसके आवेदन फ्रेंट्स आप से online मागे जा रहे है All over India के candidates male और female apply का सकते हैं, selection का process जो रहेगा, period और main exam के दोरा रहेगा Salary आपको लगबख 47,920 रुपे पर मन्त मिल रही है, job location All India की है Ace limit 20-28 साल है और ICO में छूट है रिजर्व के candidates को Application Fees General OBC के लिए 750 है, SCST Accessment के लिए free है, बाकि payment आप सभी अधर को online करना होगा Qualification में graduate pass के candidates सभी apply कर सकते हैं, आवेदन 17 November से 7 December तक चलेंगे यहां से आपको click करना होगा, आपके सामने आजाएगा notification, तो यह रहा notification, आज ही apply कीजएगा दोस्तों इन विकिंसी के लावा और भी नहीं भड़ती हैं, जिसकी जानकर यह आप सीधा हमारी website के थुरू ले सकते हैं अप्लाइक कर सकते हैं, कोई भी डाउट से तो कमेंट वीडियो को लाइक और चलनको सब्सक्राइब जरू कीजएगा, तैंक्यू सो मच